Hey guys, I am Spardha and you are welcome back to my channel the Insight Wonder. और आज का वीडियो होने वाला है useful for all those people जो कि अपना कंटेंट क्रिएट करते हैं या फिर क्रिएट करना चाहते हैं या फिर इंस्टाग्राम पर रील्स बनाते हैं या अदर वीडियो शूट करते हैं। जी हाँ, मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक प्रोडक्ट रिव्यू जो कि हम यूट्यूबर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। सही गेस किया आपने, मैं यहाँ बात कर रही हूँ Tripod की, यानी कि mobile स्टैंड की या camera स्टैंड की, जिस पे हम रख करके वीडियो को शूट करते हैं। ये जो प्रोडक्ट मेरे पास है ये मैंने ऑनलाइन मंगवाया है और मैं बता दूं कि ये मेरा चौथा Tripod है और ये अब तक का सबसे महंगा Tripod है। और इतना भी महंगा नहीं है जितना आप समझ रहे होगे, क्योंकि मैं इन चीज़ों में ज़्यादा खर्च नहीं करती हूँ। एज़ कि मेरे पास 3 ट्राइपॉड्स पहले से थे, तो मुझे बस कुछ एक स्पेसिफिक काम के लिए इसकी ज़रूरत थी, तो मैंने सोचा कि थोड़ी सी क्वालिटी बेटर करके अच्छे से इसे ख़रीद ली जाए। तो ये Tripod मुझे मैं बता दूँ रिसीव हुआ है फ्रॉम फ्लिपकार्ट और ये जो Tripod है वो मेरे भाई की ओर से है। उसने पेमेंट करी है, मुझे भिजवाया है। तो ये आप देख सकते हो कुछ ऐसा है। ये जो मेरा फर्स्ट Tripod था उसी का ये दूसरा पैटर्न है, लेकिन इसका जो है क्वालिटी वो अलग है, बेटर है और भी कुछ बेटर है। बाकी सारी चीज़ें मैं आपके साथ डिटेल्स में शेयर करती हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो। और ये काफ़ी अफोर्डेबल भी होने वाला है, इसलिए आप ज़रूर देखिएगा लास्ट तक, ताकि आपको भी पता चले कि किस तरह से हम कम से कम इन्वेस्टमेंट के साथ भी अपने कंटेंट को क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले इसकी डिटेल्स कुछ जान लेते हैं। तो ये मैंने मंगवाया है फ्लिपकार्ट, जो कि क्लियर हो गया, स्क्रीनशॉट में लगा दूंगी। और जो अभी इसका प्राइस चल रहा है वो चल रहा है 800। और मैं आपको बता दूं कि ऐसे अगर आप डिस्काउंट में नहीं लेते हो, सिंस कि अभी मेगा सेल्स वगैरह भी चल रहे हैं ना, ये बिग बिलियन डेज चल रहे हैं, तो उस कारण से इसका प्राइस ड्रॉप हुआ है। अदरवाइज़ ये 900 एंड समथिंग में, यानी कि 1000 के आसपास का ये Tripod है। और मैं आपको बताऊं कि इसका जो नाम है, ब्रांड है, वो है साइवो WT, Syvo WT 13, I think कुछ डिजिट भी है। बस आपको साइवो टाइप करना है, जो कि स्पेलिंग मैं आपके साथ यहाँ शेयर कर दूंगी। This is SYVO, Syvo tripods में आपको ये मिलेगा। और जो इसका मटेरियल है वो है एल्यूमिनियम एंड जो ये वेट कैरी कर सकता है, वेट उठा सकता है, वो है 5000 ग्राम्स, यानी कि 5 किलो तक का वज़न अपने ऊपर ये ले सकता है, यानी कि आप इस पर camera होल्ड कर सकते हैं। जितनी इसकी लंबाई है, जैसे ये फोल्ड है पूरी तरह से, तो इसकी लंबाई 420 मिलीमीटर है। इसे आप सेंटीमीटर या फिर इंच में कन्वर्ट करेंगे, अगर इंच में करते हैं तो 16 इंच के लगभग इसकी लंबाई है ऐसे फोल्ड में। और जब आप इसे अच्छी तरह से खोल लेंगे, लंबाई दिखाएंगे इसकी, तो ये टोटल जाएगा 1250 मिलीमीटर, यानी कि ये आपका पड़ जाएगा 4 फीट के ही, 4 फीट से थोड़ा सा और बड़ा होगा, पूरा खुलेगा तब। तो 4 फीट कम नहीं है Tripod के लिए, काफ़ी अच्छा है। और मैं इसे बेसिकली चाह रही थी जो मैंने भोजपुरी कंटेंट सोचा है उससे मतलब इसी से उसे शूट करना चाहती थी, क्योंकि उसमें हो सकता है हाइट की काफ़ी ज़रूरत पड़े। अभी जो मैं Tripods यूज़ करती हूँ तो उसमें फर्स्ट वाला जो मेरा Tripod है तो वो भी ठीक है, लेकिन उसका माउंट थोड़ा सा गड़बड़ हो गया था, तो इस कारण से मैंने इसे परचेस किया है। माउंट अलग से भी मैं ख़रीद सकती थी, 250-300 में आ जाते हैं, लेकिन मैंने सोचा कि क्यों ना जब नया चैप्टर ही स्टार्ट हो रहा है मेरे चैनल पर तो कुछ नया इन्वेस्टमेंट किया जाए। और ये मेरे भाई की तरफ से था, so thank you so very much. चलिए इसे ओपन करते हैं, फटाफट से देखते हैं। मैं आपको बता दूं कि बहुत कुछ मेरे चैनल पे बदलने वाला है। मैं अपने चैनल का नाम भी जो है वो चेंज करने वाली हूँ। इसके साथ ही और कुछ चीज़ें हैं जो आएंगी, धीरे धीरे आपको मालूम होंगी। और उसके बाद काफ़ी कुछ डिटेल्स मैं शेयर करने वाली हूँ और जो लोग मुझसे जानना चाह रहे हैं। मैं आपको इसे पूरी तरह से अनफोल्ड करके दिखाऊंगी कि इसकी लंबाई कितनी है, किस तरह से हम इसे यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए अंदर में कुछ ऐसा पैकेट आया है, पैकेजिंग अच्छी है इसकी। तो ये है Tripod, इसमें माउंट कहाँ है, और इसका वेट भी अच्छा खासा है, इसमें दिया भी होगा। वेट है 550 ग्राम, यानी कि आधा किलो के ऊपर का ये है, हाफ केजी से ऊपर जा रहा है। ये हो गया, ओ ये माउंट है। तो ये Tripod कैसे खुलता है ये देखिए, ये खुला। ओके, now इसे हम उठाते हैं इस तरह से। तो इस पर आप camera फिट कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा खासा वज़न है। और जो इसकी होल्डिंग कैपेसिटी वो मैंने आपको बताया कि 5 kg तक का यहाँ पर फिक्स हो सकता है camera. 5 kg का तो camera होना नहीं चाहिए, I think उससे कम ही वज़न का होता है, लेकिन इतना तो है। और इसके लेग्स हैं इस तरह से, इतना आपको चौड़ाई ज़रूर चाहिए नीचे सरफेस में, ताकि लेग्स को आप अच्छे से रख सकें। और उसके बाद इसमें फ़िक्स करना है माउंट, और माउंट में फ़िक्स होता है हमारा mobile फ़ोन। तो चलिए फटाफट से पहले माउंट को फिक्स करते हैं। तो ये माउंट बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। तो ये जो फर्स्ट वाला मेरा Tripod था उसका ये माउंट ही टूट गया था, तो अलग से मैं इसे मंगवा सकती थी, लेकिन मैंने सोचा कि पूरा Tripod ही न्यू मंगवा लूँ। तो इसे फिक्स करने के लिए देखिए हम यहाँ पर ये देखेंगे, ये स्क्रू है और माउंट में यहाँ पर होल दिया हुआ है। तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको इसको ऐसे रखना है और इसे घुमाते जाना है, क्यों इस तरह से। आप नीचे से इस स्क्रू को होल्ड कर लीजिए ताकि दोनों ना घूमे। आप माउंट इसे घुमा करके देखिए एकदम से टाइट हो गया, ये आपका रेडी हो गया। ओके, now आप इसको रोटेट कर सकते हैं। जैसे मैं आपको बता दूं, ये हैंडल भी आप टाइट और लूज़ कर सकते हैं उसके हिसाब से। ये देखिए इधर झुका देंगे, इधर उठा सकते हैं, इधर की ओर कर सकते हैं, इधर से। तो ये अभी मैं स्ट्रेट रखती हूँ, इस हैंडल को भी मैं टाइट कर देती हूँ। और मैं बताऊँ कि इसे आप लूज़ करेंगे तो ये इधर उधर चारों तरफ घूमेगा भी, मतलब चारों साइड में आप इसे घुमा सकते हैं पूरी तरह से, क्या कहते हैं उसे, 360 डिग्री में आप उसे रोटेट कर सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा है। और हमारा फ़ोन कहाँ जाएगा मैं आपको बता दूँ, हमारा फ़ोन जाएगा यहाँ इस माउंट पर जाएगा। तो मेरे पास अभी जो फ़ोन है मैं उसे इसमें लगा करके आपको दिखाती हूँ कि किस तरह से हम इसे रेडी करेंगे। ओके, अभी ये यूज़ में नहीं है इसलिए थोड़ा सा टाइट है। ये देखिए इस तरह से आपका फ़ोन फिक्स हो गया इस पर। और there after आप फ़ोन इसमें जो भी फ़ोन है आप ऑन करें, camera ऑन करें, आप उससे रिकॉर्ड करें वीडियो को। ओके, आपको घुमाना है, आप हैंडल थोड़ा सा लूज़ कर लें, नीचे कर लें इसे, और नीचे कर लें, और नीचे कर लें। <laughs> जैसे आपको कुकिंग वीडियोस वगैरह शूट करने हो तो आपको दिखाना होता है कि गैस स्टोव पे आपने क्या चढ़ाया है, तो ऐसे ऊपर कर सकते हैं ऊपर का शूट करने के लिए। ओके, इस तरह से। और जैसे जैसे आप इसे हैंडल करना सीखोगे आपको मालूम होगा कि चीज़ों को कैसे यूज़ करते हैं हम। और उसके बाद थोड़ा सा उधर का मैंने जिस तरह से स्क्रू था ढीला किया तो ये चारों तरफ ऐसे घूमेगा, तो चारों तरफ घुमा के आप शूट कर सकते हैं। और नीचे से आपको ये स्टैंड देगा इस तरह से रखने के लिए। तो इतने सारे फीचर्स तो हमने देख लिए। अब चलिए मैं देखती हूँ कि इसकी टोटल लंबाई कितनी है। तो मैं बताऊँ कि ये जो मेरा फ़ोन है, सबसे पहले मैं इसको टाइट कर दूँ, अदरवाइज़ फ़ोन गिर सकता है हमारा। और मैं बताऊँ इसकी क्वालिटी सच में अच्छी है। जो मैंने पहले वाला मंगाया था वो इससे सस्ता था और हल्का भी था काफ़ी, लेकिन अब देखिए ये काफ़ी अच्छा है। तो इसके यहाँ पर 3 लेग्स दिए हुए हैं, देखिए 3 लेग्स आपको दिख रहे हैं। इसके साथ में आपको यहाँ भी 3 स्टेप्स दिए हुए हैं, 1 2 3। इन्हें ही ओपन करना होता है। आप ऐसे ओपन करेंगे तो ये लेग खुल जाएगा, ये कुछ ऐसा। तो ये बैठे बैठे नहीं हो सकता। चलिए मैं आपको पूरी तरह से ओपन करके दिखाती हूँ इसे।
सो एवरीवन, यहाँ पर इसके जो 3 लेग्स दिए हुए हैं उसे 1 बाय 1 मैं खोल रही हूँ और हर एक लेग का 3 स्टेप है। इस तरह से आप खोलें और फिर उसको लॉक कर दें। देखिए यहाँ मैं लॉक करती जा रही हूँ और आपको ध्यान रखना है कि तीनों लेग्स बराबर तरीके से खुले हों तभी वो स्टैंड अच्छे से खड़ा हो पाएगा, अदरवाइज़ डगमगाने लगेगा। एक लेग छोटा या एक लेग बड़ा नहीं होना चाहिए। तो तीनों के तीनों लेग्स मैंने खोल दिए हैं और सभी को लॉक करना है और अच्छे से खोले, बराबर से खोले, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अदरवाइज़ आपका Tripod गिर जाएगा। तो इस तरह से मैं जितना खुल सकता था पूरा मैं खोल दे रही हूँ सो that कि आपको हाइट पता चल सके। और जैसा मैंने बताया ये 4.5 फीट के करीब इसका जो है वो हाइट है और अच्छा है। थोड़ा सा अगर हम ऊपर की ओर करते हैं या फिर सरफेस थोड़ा सा और ऊंचा रखते हैं तो वहाँ से आप शूट कर सकते हैं बड़ी ही आसानी से। और ये देखिए ये रोटेट भी हो रहा है चारों तरफ। थोड़ा सा हैंडल लूज़ कीजिए, आप इस तरह से ऊपर नीचे एडजस्ट कर सकते हैं। और साइड वाला जो नॉब है उसे भी आप ओपन करेंगे, यानी कि धीरे धीरे थोड़ा सा ढीला करेंगे। मैं बताऊं कि अभी ये न्यू है तो बहुत ज़्यादा टाइट है, तो इसे आप धीरे धीरे ढीला करें, अच्छे से हैंडल करें, अदरवाइज़ टूट जाएगा। तो आप इसको 360 डिग्री में इस तरह से भी रोटेट कर सकते हैं। तो मुझे तो ये Tripod बहुत ही अच्छा लगा और क्वालिटी अच्छी है, टूटने का भी डर नहीं है, मजबूत है काफ़ी। आपको कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट करिएगा, हम यूट्यूबर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है। अब मैं इन सारे लेग्स को धीरे धीरे बंद करने वाली हूँ। तो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Bye bye.